हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक और आउटपुट टाइप का क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए एक फंक्शन है एक्स वाई जेड और इसके अंदर मैंने पैरामीटर पास किए हुए हैं, पहला एक्स वाई और फिर ये आर्ग्स आर्ग्यूमेंट्स, और इससे पहले तीन डॉट्स हैं। ठीक है, तो अगर आपने ई एस सिक्स की मेरी सीरीज कंप्लीट की हुई है तो उसमें मैंने इस तरह से थ्री डॉट्स अगर फंक्शन में पास करें तो उसमें हमारे रेस्ट पैरामीटर उसको कहते हैं। जो भी पैरामीटर मान लीजिए यहाँ से पास किए जा रहे हैं वो बचे हुए इसके अंदर आ जाते हैं। ठीक है, तो आप वहाँ पे ई एस सिक्स की मेरी सीरीज, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है रेस्ट और स्प्रेड पैरामीटर का, तो ई एस सिक्स की मेरी सीरीज जरूर देख लें। ठीक है, फिर यहाँ पे एक वेरिएबल है सम और इसमें वैल्यू असाइन की गई जीरो। फिर इस वेरिएबल में जो भी वैल्यूज आ रही हैं उनको लूप में चलाकर यहाँ पे सम में ऐड कर दिया जाता है और फिर यहाँ पे कंसोल कर किया जा रहा है सम को। ठीक, तो यहाँ पे फंक्शन को, इस फंक्शन में पांच value one two three four five pass की गई हैं। ठीक है, पांच आर्गुमेंट, और यहाँ पे सिर्फ दो पास किए गए हैं। तो आउटपुट क्या होगा, अब बताइए इसके लिए आउटपुट क्या होगा और इसके लिए क्या होगा। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप कमेंट करके मुझे अपना आंसर बता सकते हैं। ठीक, तो आउटपुट क्या होगा, जब ये फर्स्ट वाला फंक्शन यहाँ पे कॉल होगा तो x में जाएगा वन और y में जाएगा टू, और बचे हुए जो थ्री फोर फाइव हैं वो इसमें जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे जाएंगे तो लूप के चल, लूप में चलते हुए ये ऐड हो जाएंगे, तो थ्री फोर फाइव इनका एडिशन आएगा ट्वेल्व। जब एक्स वाई जेड, जब एक्स वाई जेड हमारा यहाँ से वन टू पास हुआ तो x में वन गया, y में वन गया, लेकिन इसमें जीरो, इसमें कोई आर्गुमेंट नहीं है, तो इस केस में लूप चलेगा नहीं और सम में जो जीरो था वो जीरो रहेगा। तो पहले से आएगा यहाँ पे ट्वेल्व और यहाँ पे आएगा जीरो। ठीक है, मैं रन करता हूँ, देखिए ट्वेल्व जीरो, तो इसका आउटपुट क्या होगा, ट्वेल्व जीरो। तो ये था आउटपुट टाइप का एक इंटरव्यू का क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.